आप भी SBI Bank के एक customer है और SBI Bank में आपका एक loan account है तो आज के इस वीडियो में हम आपको SBI loan account का statement online download करना सिखाने वाले है तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को start कर लेते हैं सबसे पहले दोस्तों आपको Google Browser को open करने के बाद आपको online SBI type करना है और search के बटन पर किलिक करना है इसके बाद देखेगा आपके सामने State Bank of India के official website आजाएगी आपको इसके उपर किलिक करना है और यहाँ पर देखेगा आपको personal banking के नीचे ही एक login का बटन दिखाए देगा आ आपको login के बटन पर किलिक करने के बाद continue to login के उपर किलिक करना है अब देखेगा आपके सामने username, password और यहाँ पर देखेगा एक capture code है इसे type करने का option आ जाएगा आपको अपने internet banking के username, password और इस capture code को type करने के बाद internet banking में login कर लेना है जैसे दोस्तों आप SBI internet banking में login कर लेंगे तो इस तरह का dashboard आपके सामने open हो जाएगा अब दोस्तों आपको अपना loan statement डाउनलोड करने के लिए account समरी के नीचे ही account statement लिकावा दिकाई दे रहा है आपको account statement के उपर किलिक करना है आप दोस्तों account statement को select करेंगे तो देखेगा जो आपका saving account है उसके साथ जितने भी account आप के link रहेंगे वो सब भी आपके सामने आ जाएंगे यहां पर देखेगा एक number वाला जो हमारा account है वो हमारा loan account है अब दोस्तों loan account का statement निकालने के लिए आपको दोस्तों loan account के आगे ही यहां पर देखेगा टिक मार करने का option मिल रहा है तो हम यहां पर loan account को select कर लेते हैं अपन statement प्रीड आपके सामने लिकावाएगा और नीचे देखेगा by date, by month, last 6 month और financial year आप चाहे तो date wise भी अपना loan account का statement निकाल सकते हैं वहीं दोस्तों आप last 6 month का भी निकाल सकते हैं और किसी financial year का loan statement निकालना चाहते हैं तो आपको financial year को select करना है हमारे को date wise निकालना है तो मैं by date क select करता हूँ, इसके नीचे देखेगा start date और end date में मैं उस date को type कर देता हूँ, यहाँ पर देखेगा मैंने date को type कर दिया है, date को type करने के बाद यहाँ पर देखेगा आप इस loan statement को किस file में download करना चाहते हैं तो हमारे को pdf file में loan account statement को download करना है, तो यहाँ पर देखेगा third number वा को मैं यहां पर select कर लेता हूं इसके बाद नीचे आएंगे तो यहां पर देखेगा आपको एक go का बटन दिखाए दे रहा है download in PDF format को select करने के बाद आपको go के बटन के उपर click करना है जैसे दोस्तों आप go के बटन के उपर click करेंगे तो यहां पर देखेगा आपके computer या PC में loan account statement को download करने के लिए आपको नीचे देखेगा एक save का बटन दिखाए दे रहा है आपको save के बटन के उपर click करना है जैसे दोस्तों आप save के बटन पर click करेंगे तो आपके computer में आपका loan account statement download हो जाएगा अब आप आसानी से इसे check कर सकते है तो इस तरह से दोस्तों आप पी SBI loan account का statement गर बेटे ओनलाइन अपने mobile phone से download कर सकते है अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को like करके हमारी चैनल को subscribe जरू करेगा जेहिन जे बारत